नमश्कर आप देख रहे हैं ABC इंडिया मैं अमिद भोबिया दोस्तों आज हम बात करेंगे सरसों की अच्छी किस्मों के बारे में अभी हाल ही में आपने ख़बर सुनी होगी कि नई किस्में लौच की गई हैं उन नई किस्मों के बारे में तो आपको बताऊंगा ही बताऊं लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कि कम समय में होने वाली सरसों की कौन सी किस्में हैं फिर हम बात करेंगे गोबी सरसों की अच्छी किस्मों के बारे में फिर हम बात करेंगे प्राइवेट कमपनियों की जो अच्छी किस्में हैं उनके बारे में फिर हम बात करेंगे जो नई किसमे आई हैं उनके बारे में और फिर मैं अपना ओपिनियन दूँगा कि मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट किसम कौन सी है जिसे हम अपने खेट के अंदर बोते हैं खेर दोस्तों वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आप लोग चैनल को सबस्क्राइब कर लें बैल किसमे होती हैं वो है TS-46, TS-36, M-27, PBT-37, TL-15 और TL-17 ये जो किसमे हैं ये तकरीबन 90 दिन के किसमे हैं 80-90 दिन के बीच में होने वाली किसमे हैं इनके अंदर क्वालिटी ये है कि सेप्टेंबर के महिने में इनकी बौई हो जाती है सेप्टेंबर, एक्टूबर, नुवंब दिसंबर, 15 दिसंबर से पहले पहले लोग इन्हें हर्वेस्ट कर लेते हैं और उसके बाद जो लेट बौई वाली गेहूं की फसल है वो बो देते हैं तो इससे लोग तीन फसलें जो साल की लेते हैं वो काम पूरा कर लेते हैं ज्यादातर ये जो मैंने किसमें बताई ये अरुनाचल परदेश के अंदर उगाई जाती हैं क्योंकि आपको मालूम होगा अरुनाचल परदेश के अंदर रवी और खरीफ का सिस्टम अपने हां से बिलकुल ही जुदा है मतलब एकदम उल्टा है खेर इनका नुकसान क्या है नुकसान ये है कि ये तकरीबन साड़े चार से साड़े पांच क्वेंटल ही प्रतियकर होती हैं लेकिन अच्छा है कि 90 दिन के अंदर हो जाती है उसके अंदर क्या होता है कि यूरिसिस करके एक अस्टिड होता है अगर वो 2% से ज़्यादा है तो वो अपनी बोड़ी को नुकसान पहुंचाता है तो इन क्वालिटियों के अंदर क्या है जैसे एक क्वालिटी है इसकी PG-SH-707 जो 2020 में आई थी इसके अंदर यूरिसिस एसे जो है ये 2% से कम है तो इसका फाइदा क्या होता है कि आपके शरीर के अंदर हार्ट अटैक की दिक्कत नहीं आएगी अगर आप इस क्वालिटी का तेल इस विराइटी का जो तेल है सरसों का वो खाएंगे और इसके क्या है टाइमली आपको विजाई करने पड़ती है और पानी वाले एरिया के अंदर ये होती है मलब सिंचाई वाला एरिया होना चाहिए वाइट रस्ट के अगेंस्ट ये लड़ सकती है और तकरीबन 60 दिनों के अंदर ये क्वाल्टी जो है वो तियार होती है तो मेन इसे खाने के परपस से उगाया जाता है कि खुद के यहाँ पर अगर आप सरसों का तेल निकलवाते हैं तो आप इसी विराइटी को ही लगाएं खेर दूसरी किसम है जी एस सी साथ ये दो अजार चोदा के इसके अंदर कम होगी और ये भी तकरीबन 9 क्वेंटल के करीब परती एकड़ आपको जो है यल्ड प्रवाइड करा देती है अब हम बात करते हैं प्राइवेट कंपनियों वाले सिस्टम की यानि प्राइवेट कंपनियों की बेस्ट क्वाल्टी कौन सी है तो जो मैंने 45 S 32 ले लीजिए 45 S 32 थोड़ी ज़्यादा जल्दी मैचोर होती है और चाहे आप 45 S 46 ले लीजिए ये सभी जो है ये तकरीबन 130 से 135 दिन की वराइटियां हैं और अच्छी बात ये है कि 11 क्वेंटल से लेके 13,5 क्वेंटल तक ये प्रती एकड़ हो जाती है और 45 S 46 जो है ये वारियां भी बहुत कमाती है अगर हम भारती अंसुंदानों की आरेच जो आई ती इसके वारे में बात करें तो आरेच 725 बिरानी इलाके की है आरेच 0749 आरेच 0406 ये सब जो हैं 150 दिन के अंदर लगबग हो जाती है और साड़े दस दस कोईंटर के आस पास इनका जो है इल्ड परतियकर रहता है ऐसा बताया जाता है लेकिन जो नहीं किसमि अगर बात करें जो नहीं किसमि आई है वो कौनसी है वो भी आरेच के अंदर ही है आरेच 14-24 और आरेच 1706 इनकी कॉलिटी ये है कि इनके अंदर 38% और इनके अंदर 40% کے करीब तेल है और अच्छी बात यह है कि लगबग 26 से 27 दोनों ही लगबग 26 क्वेंटल के आसपास प्रती हेक्टेर उत्पादन देती हैं तो कुल में लाकर बात यह है अगर हम पूरे टोटल सेनेरियों की बात करें कि कौन सी वराइटी सबसे अच्छी रहती हैं तो मैंने अपने खेट का जो खुद हमने बो रहे हैं तो हम पाइनर कंपनी की 45 से 46 ही ज्यादा बो रहे हैं और इसमें बहुत अच्छा रिजल्ट जो है हमें मिल रहा है आप लोग इस वीडियो को देखेंगे तो आपको हमारे खेट की वो सरसों जब हरी थी तब दिखाई देगी और इस वीडियो को देखेंगे तो त आपको अच्छे से साफ साफ पता चल जाएगा खेरत दोस्तों देखते रहे हैं एबी सी